बिलासपूर ताना सदर के अंतिकरत बिलासपूर शहर के डियारा सेक्टर में एक बाहरी राज्य के अमित कुमार पुतर अजे सिंग गाम नागल ने डियारा सेक्टर बिलासपूर में अपने किराय के कमरे में फंदा लगा कर अपनी जीवल निलास मापत कर ली है पुलिस ने शब को कबजे में रेकर पोस्ट मार्टम के लिए अस्पिताल ले जाया गया है पोस्ट मार्टम के बाद ही सब पर जिनों को सौप दिया जाएगा फंदा लगाने के कारणों का अब तक पता नहीं चल पाया है पुलिस ने मुकदमा दर्च कर लिया है और अगामी कारवाश शुव कर दी है बिलासपुर थाना सदर के अंतरगत बिलासपुर शहर के डियारा सेक्टर में एक बाहरी राज्ये के अमित कुमार पुत्र अजे सिंग गाउ नागल जिला बुलंद शहर यूपी उम्र 20 साल ने डियारा सेक्टर बिलासपुर में अपने किराए के कमड़े के अंदर फंदा लगा कर अपनी जीवन लीला खदम कर ली है पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पॉस्ट मार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया है पॉस्ट मार्टम के बाद शब परजनों को दिया गया अभी तक फंदा लगाने के कारणों का पता नहीं चल पाया है पुलिस ने मुकदमा दर्श कर लिया है और आगे की कारवाई जारी कर दी है बताय जा रहा है कि मृतक के परिवार वाले घर यूपी गए हुए थे जब सुबा दूसरी मंजिल पर उसी के चचेरे भाई ने सुबा देखा तो अंदर लटका हुआ दिखा जिसकी सूचना उन्होंने पुलिस को दी और पुलिस ने शब को कवजे में लेकर आगे की कारवाई शुरू कर दी है डियस पे संजे शुर्मा ने बताए कि सुबा पुलिस को शूचना मिली कि डियारा सेक्टर में भारी राजे के ब्यक्ति ने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली है पुलिस कारवाई कर रही है और फंदा लगाने के कारणों के पता लगा रही है पर नौ में किरादार था ओमर वीस वर्स हांसी को फंदा लगा के पाता मत्यक्त में कर ली है पुलिस की टीम ने मौका पे पहुंच के शुर्भ को खबजे में लेकर रह विलास्पूल ने वो श्मार्टम आज कर बादिया है और शम जो है को उसके पर दिनों के वाजे कर दिया है पुलिस इस सारे मामले की टायबो जाज कर ली है कि किन पर स्थित्व में यह वो यह फंदार लगाए गया और धारा एक सो चो तफसियार पीसी के अट्रगत जो है को पुलिस अगामी कारवाई कर ली है